क्या knitting की एक नई वीडियो आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। वेरी ब्यूटीफुल knitting design है और इसे आप टू कलर मल्टी कलर में बना सकते हैं, baby sweater, कैप, सॉक्स इत्यादि में डाल सकते हैं। और देखिए पूरी वीडियो देखिए तभी आपको समझ में आ जाएगा। और बेहद सरल डिजाइन है, एक बार सम, एक बार देखने से ही आप अच्छे से समझ जाओगे। तो चलो बताती हूँ कैसे बनाना है ये डिजाइन।
स्वेटर का एकदम नया डिजाइन मैं शुरू कर रही हूँ। ये मैंने नीचे से बॉर्डर पट्टी बनाई है, आप लोग भी बना लीजिए अगर किसी स्वेटर में डालते हैं तो। मैं ये स्वेटर में ही डाली हूँ, इसलिए मैंने नीचे से बॉर्डर पट्टी बनाई है। और ये जो डिजाइन मैं डाली हुई है हमेशा स्वेटर के आगे वाले पार्ट से स्टार्ट ना होकर इधर आगे वाली सिलाई बिन लीजिए, आप जैसे भी बिन रहे हो। मैंने सीधी सीधी सिलाई बिनी है। तो ये वाला जो पैटर्न होता है वो बैक बैक साइड से स्टार्ट होता है। तो ये देखिए मैंने इसमें यहाँ पर एक नॉट लगा दिया है और इस फंदे को हम इस तरीके से इसमें डालेंगे। ये डिज़ाइन हमेशा दो कलर में बनता है और काफ़ी अच्छा बनता है।
देखिए चार लाइनों में डिज़ाइन कंप्लीट होता है। तो स्वेटर के आगे भाग से शुरू ना होकर पीछे भाग से शुरू होता है। आप कैसे बनाते हैं देखिए, पहले एक धागे में नॉट लगा के डाल लीजिए उस धागे को और एक फंदा उल्टा धागा अपनी तरफ सिलाई अपनी तरफ करते हुए फिर धागा आगे को करके दूसरा फंदा सीधा, इसी तरीके से फिर धागा अपनी तरफ उल्टा, धागा पीछे सीधा, इस तरीके से करते हुए पूरी रो कंप्लीट करनी है। एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा। बेहद सरल डिजाइन है, आप किसी भी baby sweater, socks, cap, women sweater में डाल सकते हैं। देखिए पीछे से एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा करके पूरा रो कंप्लीट करना है। और ये चार सिलाइयों का डिजाइन है और हमेशा स्वेटर के पीछे वाले पार्ट से ही शुरू होता है। अब आगे वाली सिलाई में देखिए एक सिलाई तो हमने सीधी उल्टी वाली बिन ली, अब दूसरी सिलाई हम सीधी सीधी बिनेंगे, यानी कि सिलाई पीछे धागा पीछे करते हुए पूरा रो कंप्लीट करूँगी और पूरा रो कंप्लीट करके आप लोगों को दिखाती हूँ। प्लीज़ अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो मेरे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि knitting की वीडियो बनाने में काफ़ी टाइम लगता है। देखिए डिज़ाइन डालने के बाद ये मैंने आगे से सीधी सीधी लाइन कंप्लीट कर ली है, यानी कि डिज़ाइन डालने के बाद फर्स्ट लाइन कंप्लीट कर ली है। अब दूसरी लाइन जो होगी वो धागा अपनी तरफ सिलाई अपनी तरफ करके पीछे साइड हम उल्टा उल्टा बिनेंगे, देख सकते हैं आप। और इस लाइन को कंप्लीट करके दिखाती हूँ। अब आ गए हम बिनाई की तीसरी सिलाई में। तीसरी सिलाई में देखिए अब हमने धागा पीछे सिलाई पीछे करते हुए पूरी रो सीधी सीधी कंप्लीट करनी है। और इसके बाद जो रो आएगी उसमें फिर हम चौथी लाइन में डिजाइन डालेंगे। आप लोगों को समझ आ गया होगा कि तीसरी लाइन चौथी लाइन में ही हमारा डिजाइन स्टार्ट होगा और पीछे साइड से।
देखिए अब आ गए हम स्वेटर के पीछे साइड। जिस तरीके से देख सकते हैं आगे हमारा डिजाइन बना, उसी तरीके से आप पीछे भी डिजाइन बनेगा और हमने वही रिपीट करना है जैसा हमने शुरू में रिपीट किया। जैसे हमने नीचे रिपीट किया, एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा। देखिए सिलाई अपनी तरफ धागा अपनी तरफ करते हुए एक फंदा पहले हम उल्टा पिनेंगे। इसमें दूसरा धागा ही यूज करेंगे हम, क्योंकि दो कलर में ही काफ़ी अच्छा लगता है ये। फिर धागा पीछे सिलाई पीछे करते हुए एक फंदा सीधा, फिर धागा अपनी तरफ उल्टा, धागा पीछे सिलाई पीछे सीधा, धागा अपनी तरफ सिलाई अपनी तरफ उल्टा। इस तरीके से पूरी रो कंप्लीट करेंगे। देखिए एक फंदा सीधा एक फंदा उल्टा करते हुए मैंने अपना पूरा रो कंप्लीट कर लिया है। इसी तरीके से आप भी कीजिए और देखिए मेरा डिज़ाइन दिखना शुरू भी हो गया है। देख सकते हैं आप, थोड़ा ऊपर ऊपर बनाएंगे तो हमारा डिज़ाइन और अच्छे से दिखना स्टार्ट हो जाएगा। अब हमने वैसे ही रिपीट करना है जैसे नीचे किया था। अब हम आ गए सीधी साइड, तो सीधी साइड हम इस रो को अब सीधा सीधा बिनेंगे, धागा पीछे सिलाई पीछे करते हुए पूरी रो सीधी कंप्लीट करेंगे। और सब्सक्राइब ज़रूर करना देख के वीडियो।
ये आगे लाइन मैंने सीधी सीधी कंप्लीट कर ली और पीछे हम धागा अपनी तरफ सिलाई अपनी तरफ करके इस तरीके से पूरी रो को उल्टा कंप्लीट करेंगे। देखिए सिलाई अपनी तरफ धागा अपनी तरफ की पूरा रो कंप्लीट करेंगे। उल्टा बना के ये लाइन मेरी कंप्लीट हो चुकी है। अब आ गई हूँ मैं सीधी साइड। सीधी साइड देखिए सिलाई पीछे धागा पीछे, इस तरीके से हम पूरी रो अपनी कंप्लीट करेंगे। ये सिलाई पीछे धागा पीछे, ये नीचे पैटर्न डाल के मेरी थ्री लाइनें कंप्लीट हो चुकी हैं और देखिए पैटर्न भी काफ़ी अच्छा लग रहा है। अब देखिए अब हमने फिर यहाँ पर पिंक वाला धागा यूज करेंगे। ये ये देख सकते हैं, ये सिलाई अपनी तरफ, ये पिंक धागा अपनी तरफ, ये इस तरीके से एक फंदा उल्टा बना दिया, फिर सिलाई पीछे धागा पीछे, सीधा फंदा सिलाई ये, फिर उल्टा फंदा, फिर ये सीधा फंदा, फिर धागा अपनी तरफ उल्टा फंदा। इसी तरीके से मैं पूरी रो को कंप्लीट करके दिखाती हूँ। फंदा सीधे एक फंदा उल्टा करते हुए मैंने अपना पूरा रो कंप्लीट कर लिया है। और ये देखिए अब मेरा डिजाइन देखिए सुंदर दिख रहा है। अब इन्हीं इन्हीं सिलाइयों को, इन्हीं डिजाइनों को हमने बार बार रिपीट करना है। अब देखिए अब मेरी पूरी सिलाई सीधी जाएगी, पीछे की साइड उल्टी जाएगी, आगे की साइड फिर सीधी बनाएंगे, फिर चौथी सिलाई में हमारे पीछे की साइड फिर डिजाइन स्टार्ट होगा। बेहद सरल डिजाइन है और बेहद सुंदर डिजाइन है। आप इसे baby sweater, आप इसे बड़ों के स्वेटर में भी डाल सकते हो और लेडीज स्वेटर में भी डाल सकते हो, जैसे बच्चों के सॉक्स वगैरह में भी डाल सकते हो। इसलिए प्लीज़ यूट्यूब प्लीज़ ये वीडियो देखिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना, क्योंकि सब्सक्राइब करना बिल्कुल निःशुल्क होता है और ये नीटिंग की वीडियो बनाने में भी काफ़ी टाइम लगता है। और देखिए बेहद खूबसूरत डिज़ाइन है, आप किसी भी स्वेटर, किसी भी जैकेट वगैरह में डाल सकते हो। अब थोड़ा सा इसको बना के दिखाती हूँ आपको।
देखिए, ये देखिए इतना बना दिया है मैंने और काफ़ी सुंदर ये डिज़ाइन लग रहा है। इसलिए प्लीज़ अगर ये डिज़ाइन आप लोगों को अच्छा लगे, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करना। काफ़ी ब्यूटीफुल knitting design है, देख सकते हैं आप।